Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं राजस्थान जीके के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में। क्वेश्चन अच्छे लगे तो अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर लेना, साथ ही इस वीडियो को लाइक कर और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लेना। आज का पहला क्वेश्चन है, डीग के महलों का निर्माण किसने करवाया था? तो महाराजा सूरजमल ने करवाया था। डीग के महल भरतपुर में है और उनका निर्माण सूरजमल ने करवाया था। राजस्थान में गेटौर की छतरियां किस राजवंश से संबंधित है? तो गेटौर की छतरियां कछवाहा वंश से संबंधित है, याद रखिएगा आप। जैसलमेर के पटुओं की हवेली क्यों प्रसिद्ध है? क्योंकि पत्थर की जालियों की कटाई है उसके कारण जैसलमेर की पटुओं की हवेली है वो प्रसिद्ध है। देवकुंड की छतरियां किन की याद में निर्मित की गई थी? बीकानेर के राजाओं की याद में देवकुंड की छतरियां हैं वो निर्मित की गई थी। कृष्णा विलास महल कहाँ पर स्थित है? तो उदयपुर में स्थित है कृष्णा विलास महल। संत रैदास की छतरी कहाँ पर निर्मित है? तो चित्तौड़गढ़ में। संत रैदास थे, उनकी छतरी चित्तौड़गढ़ में है। निहाल टावर कहाँ पर है? तो जो धौलपुर स्थित घंटाघर से निहाल टावर बोला जाता है। जयपुर को गुलाबी रंग किसने करवाया था? तो महाराजा सवाई राम सिंह सेकंड ने जयपुर को गुलाबी रंग है वो करवाया था। सवाई राम सिंह सेकंड ने अठारह सौ पैंतीस अस्सी में जयपुर की सभी इमारतों पर अठारह सौ छिहत्तर ईस्वी में प्रिंस अल्बर्ट के जयपुर आगमन पर गुलाबी रंग करवाया था। तभी से जयपुर गुलाबी नगर या पिंक सिटी कहलाने लगा था। यानी कि दोस्तों अब क्वेश्चन पूछ लिया कि जयपुर को गुलाबी रंग किसने करवाया था। अब ये भी क्वेश्चन आ सकता है कि क्यों करवाया था, क्योंकि प्रिंस अल्बर्ट का आगमन हो रहा था उस टाइम में जयपुर को गुलाबी रंग से रंगवाया गया था, इसलिए उसे पिंक सिटी बोला जाता है। अगला क्वेश्चन है, कोटा बूंदी मार्ग पर देवपुर गांव के निकट सोलह सौ तिरासी में निर्मित छतरी के स्तंभों की संख्या कितनी है? तो चौरासी है। पन्ना मीणा की बावड़ी कहाँ पर स्थित है? तो बूंदी आमेर में है पन्ना मीणा की बावड़ी। अगला क्वेश्चन, राजपूत वास्तुकला वास्तुकला के बारे में प्रचलित कथनों में से क्या क्या विशेष महत्व रखता है? तो वो रखता है तराशे हुए मेहराब, खंभे तथा छतरियां। किस शासक को सबसे अधिक मेवाड़ की बौद्धिक व कलात्मक उन्नति का श्रेय जाता है? तो महाराणा कुंभा को। राजस्थान की स्थापत्य कला का जनक कहा जाता है राणा कुंभा को। राजस्थान की स्थापत्य कला का जनक राणा कुंभा कहलाता है। राणा कुंभा ने रणकपुर के जैन मंदिर का जीर्णोद्धार करवाया था और विजय स्तंभ, कीर्ति स्तंभ का भी निर्माण करवाया था। जंतर मंतर कहाँ पर है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जंतर मंतर क्या है? और जंतर मंतर वेधशाला है जो जयपुर में स्थित है और अगस्त 2010 में जंतर मंतर को विश्व धरोहर में शामिल कर लिया गया था। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान का ताजमहल अभी आपको बताया था पिछले क्वेश्चन में, जसवंत थड़ा को राजस्थान का ताजमहल कहते हैं। विख्यात स्मारक अढ़ाई दिन का झोंपड़ा व तात्कालिक संस्कृत महाविद्यालय के निर्माण किसने करवाया था? तो विग्रहराज चतुर्थ ने। संस्कृत पाठशाला के निर्माण विग्रहराज चतुर्थ द्वारा कराया गया था, जिसे बाद में कुतुबुद्दीन ऐबक ने तोड़वाकर अढ़ाई दिन के झोंपड़े का निर्माण करवाया था। वर्तमान में ये पंजाब शाह नामक सूफी संत का ढाई दिन का उर्स भरता है। यहाँ पर ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती चिश्ती की दरगाह कहाँ पर है? तो अजमेर में। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह अजमेर में।
सरगासुली कहाँ पर स्थित है? जयपुर में। सरगासुली है वो जयपुर में स्थित है। डूंगरपुर स्थित नौलखा बावड़ी पंद्रह सौ छियासी में किसने बनवाई थी? तो रानी प्रेमल देवी ने। डूंगरपुर स्थित नौलखा बावड़ी पंद्रह सौ छियासी में रानी प्रेमल देवी ने बनवाई थी। प्रसिद्ध रामपुरिया की हवेली कहाँ पर है? बीकानेर में। रामपुरिया हवेली बीकानेर में। अगला क्वेश्चन है, जयपुर के शासक जिसने पांच वेधशालाओं का निर्माण कराया था तो वो था जय सिंह। जय सिंह ने दोस्तों जयपुर में पांच वेधशालाओं का निर्माण कराया था। जंतर मंत्र भी एक वेधशाला है। अगला क्वेश्चन है, जिस अजमेर स्थित अलाउद्दीन खान का मकबरा जाना जाता है तो सोलह सोलह थंबा के नाम से, सोलह थंबा के नाम से अजमेर में अलाउद्दीन खान का मकबरा है वो सोलह थंबा के नाम से जाना जाता है। अतारकिन का दरवाजा राजस्थान के निम्न में से किस जिले में है? तो नागौर में। अतार अतारकिन का दरवाजा नागौर में स्थित है। राजस्थान में दानचंद चोपड़ा की हवेली कहाँ पर स्थित है? तो सुजानगढ़ में है। याद रखिए सुजानगढ़ में दानचंद चोपड़ा की हवेली है। हवा महल की पहली मंजिल का नाम क्या है? प्रताप मंदिर। हवा महल की जो पहली मंजिल है उसका नाम है प्रताप मंदिर। चारबाग कहाँ पर स्थित है? बूंदी में है चारबाग। अगला क्वेश्चन है, बच बच्छावतों रामपुरिया गलेचों व सेठियों की हवेली राजस्थान में कहाँ पर है? तो बीकानेर में है। अगला क्वेश्चन, नीचे कुछ छतरियां और उनके स्थलों के नाम दिए हैं, तो कौन सा सुमेलित सही नहीं है? चार सुमेलित है, तीन सुमेलित है, बाकी एक गलत है, तो वो है अस्सी खंभों की छतरी बूंदी में नहीं है। कुंवर पृथ्वीराज की छतरी कुंभलगढ़ में है, ब्राह्मण देवी की छतरी मंडोर में और मामा भांजा की छतरी है वो जोधपुर में है। जयपुर में अवस्थित ईसर लाट का निर्माण किसने करवाया था? ईश्वरी सिंह ने करवाया था। राजमहल का युद्ध सत्रह सौ सैंतालीस में विजय के उपलक्ष्य में महाराजा ईश्वर सिंह ने जयपुर में ईसर लाट का निर्माण करवाया था, इसे सरगासुली भी कहा जाता है। अगला जो क्वेश्चन है, एक तरफ सूची दी गई है और एक तरफ सेकंड सूची दी गई है, हमें सही उत्तर का चयन करना है। तो पहला है शेख हमीमुद्दीन मिट्टी महावली, ये गागरोन में है। मौलाना जियाउद्दीन ये जयपुर के हैं। शेख नजमुद्दीन ये फतेहपुर के हैं। शेख बाबा इस्लाम ये खाटू के हैं। तो सभी ऑप्शन है वो सही है। मूसी महारानी की प्रसिद्ध अस्सी खंभों की छतरी कहाँ पर है? तो अलवर में है। अलवर में अस्सी खंभों की छतरी है। ऐसे अलवर ऐसे अस्सी। अलवर के महाराजा बख्तावर सिंह ने लसवाड़ी की लड़ाई में मराठों के विरुद्ध लड़े थे और पासवान मूसी रानी की छतरी का निर्माण महाराजा विनय सिंह ने करवाया था। और दो मंजिला छतरी पहली मंदिर लाल पत्थरों से और दूसरी मंजिल संगमरमर से स्थित है। अगला क्वेश्चन है, नेहर खां की मीनार कहाँ पर है? तो कोटा में है नेहर खां की मीनार। जयपुर का निर्माण किस वर्ष हुआ था? सत्रह सत्रह सौ सत्ताईस में जयपुर का निर्माण हुआ। झुंझुनू के संस्थापक कौन थे? तो महमूद खां झुंझुनू के संस्थापक थे। अलवर की स्थापना किसने की थी? तो राव प्रताप सिंह ने की थी अलवर की स्थापना। जोधपुर में प्राचीन राजाओं की छतरियां उद्योगों के लिए प्रसिद्ध स्थान का नाम क्या है? तो वो है मंडोर।
अगला क्वेश्चन है, सत्रह सौ तियालीस छियालीस के बीच झील महल लेक पैलेस का निर्माण किसके द्वारा कराया गया था? तो महाराणा जगत सिंह द्वितीय के द्वारा कराया गया था। जोधपुर नगर की स्थापना कब हुई थी? तो जोधपुर नगर की स्थापना चौदह सौ उनसठ में हुई थी। यह आर एस में पूछा गया क्वेश्चन है। बूंदी के रंग महल का निर्माण किसने करवाया था? तो छत्रसाल ने करवाया था बूंदी में रंग महल का निर्माण। बूंदी का रंग महल अपने भित्ति चित्रों के लिए प्रसिद्ध है और महल में बनी चित्रशाला को भित्ति चित्रों का स्वर्ग कहा जाता है। हवा महल को किसने बनवाया था? तो सवाई प्रताप सिंह ने हवा महल को बनवाया था। अगला क्वेश्चन है, हवा महल का निर्माण महाराजा सवाई प्रताप सिंह ने सत्रह सौ निन्यानवे में करवाया था और इसका वास्तुकार लालचंद था और पांच मंजिला इस इमारत में नौ सौ तिरपन खिड़कियां हैं। अगला जो क्वेश्चन है सौ नंबर क्वेश्चन, वो है एक महल जिसका निर्माण किले की भांति किया गया और जहां पर मजबूत बाहरी दीवारें, अस्त व्यस्त बुजुर्ग और गुम गुम्बद, खुली छतें, मौके सहित पहरा चौकियां, परकोटे में तीरंदाजा तीरंदाजों के लिए जो जीरियां जिनमें सैनिकों से घिर जाने का प्रतिकार किया जा सके प्रतिकार किया जा सके, तो वह कौन सा पैलेस है? तो जूना पैलेस डूंगरपुर का। ये शिक्षक ग्रेड सेकंड में आ चुका है। अगला क्वेश्चन है, मजार ए फकरी फकरी निम्न में से किस जिले में है? तो वह है डूंगरपुर में मजार ए फकरी। सैयद फखरुद्दीन की मजार और गलियाकोट डूंगरपुर में ही स्थित है और दाऊदी बोरा संप्रदाय पर तीर्थ स्थल भी डूंगरपुर में है। अगला क्वेश्चन है, जयपुर नगर की स्थापना के समय मुख्य वास्तुकार एवं नगर नियोजक कौन था? तो विद्याधर भट्टाचार्य जयपुर की स्थापना की थी। जयपुर नगर की स्थापना विद्याधर भट्टाचार्य के द्वारा, जो एक मुख्य वास्तुकार थी और नगर नियोजक भी थी। जयपुर नगर की स्थापना है वो 18 नवंबर सत्रह सौ सत्ताईस को की गई थी। आमेर नरेश सवाई जयसिंह द्वितीय ने करवाई थी। इसके वास्तुकार विद्याधर भट्टाचार्य थे और जेनियर डी सिल्वा पुर्तगाली वास्तुविद इसके सहयोगी थे। हाल ही में जयपुर परकोटे को यूनेस्को की विश्व विरासत सूची में शामिल किया गया है। अगला क्वेश्चन है, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह अजमेर का निर्माण किसने करवाया था? तो गयासुद्दीन खिलजी ने ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह अजमेर में निर्माण करवाया था। सूफी संत सूफी संत मीठे साहब की दरगाह निम्न में से किस दुर्ग में स्थित है? तो वो है गागरोन दुर्ग में सूफी संत मीठे साहब की दरगाह। अगला क्वेश्चन है, शरणवाही नगर किस नगर का ऐतिहासिक नाम है? तो सिरोही का। दो नंबर ऑप्शन इसका सही होगा, सिरोही, जहां पर शरणवाही नगर है। अगला क्वेश्चन है, ढाई दिन का झोंपड़ा मुख्यतः कहाँ पर है? तो संस्कृत कॉलेज संस्कृत कॉलेज थी, उसको चेंज करके उसको फुड़वा करके और अढ़ाई दिन का झोंपड़ा बनाया गया था उसकी जगह पर ही। तो इसका दो नंबर ऑप्शन सही होगा, संस्कृत कॉलेज। शक्कर पीर बाबा के नाम से प्रसिद्ध हजरत हाजिब शक्कर बादशाह की दरगाह कहाँ पर है? तो नरहड़ में है। चल फिर शायद दरगाह राजस्थान के किस जिले में स्थित है? तो चित्तौड़गढ़ जिले में स्थित है चल फिरसा की दरगाह। अगला क्वेश्चन है, अजमेर में स्थित ख्वाजा साहब की दरगाह में स्थित बड़ी देग किस मुगल सम्राट द्वारा भेंट की गई थी? तो वो की गई थी अकबर के द्वारा। दरगाह में दो देग रखी गई हैं, इनमें बड़ी देग बादशाह अकबर द्वारा पंद्रह सौ सड़सठ में और छोटी देग बादशाह जहांगीर द्वारा सोलह सौ तेरह में भेंट की गई थी। अजमेर में ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह पर नजर भेंट भेजने वाला मराठा कौन था? तो वो था राजा शाहू और शिवाजी का पुत्र था वो। अगला क्वेश्चन है, आभानेरी पर्यटन स्थल किसके लिए प्रसिद्ध है? तो आभानेरी पर्यटन स्थल है वो आठवीं शताब्दी के मंदिरों के लिए प्रसिद्ध है। और अगला जो क्वेश्चन है वो है मुसलमान संत अब, अब्दुल्ला पीर का मकबरा कहाँ पर स्थित है? तो भगवानपुरा बांसवाड़ा में स्थित है। गुलाब खां का मकबरा कहाँ पर है? जोधपुर में। गुलाब खां का मकबरा जोधपुर में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह में जामा मस्जिद का निर्माण मुगल शासक द्वारा किया गया था। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह है उसमें जामा मस्जिद का निर्माण किसने कराया था? तो शाहजहां ने करवाया था। यह second grade Hindi वाले एग्जाम के अंदर आ चुका है। अगला क्वेश्चन है, सैयद मीरान साहब की दरगाह किस किले में स्थित है? तो सैयद मीरान साहब की दरगाह तारागढ़ अजमेर में स्थित है। तो ये आज के क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं दोस्तों। क्वेश्चन आपको कैसे लगी कमेंट में जरूर बताएं। क्वेश्चन अच्छे लगे।